आरके चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज आपके सामने एक मैं बॉइस स्वेटर लेकर आई हूँ जो की दो कर तीन कलर लगा के मैंने डिजाइन बनाया है इसके हम हाइनक गला बनाएंगे और अगले एंड कटिंग करेंगे मैंने नीचे से 40 फंदे डार के एक सीधा एक उल्टे का बॉडर बनाया है उसके आगे मैंने यह सोड़ा सा डिजाइन डाला है यह आपको मैं डिजाइन डालना सिखाती हूँ ऐसे बॉर्डर बनाकर एक सीधा एक कुल्टे का बॉर्डर बनाकर और एक सीधी उल्टी स्लाइड डाल लेने इसके बाद हमने पूरी स्लाइड वाइड कलर की पूरी स्लाइड हम पूरी सीधी और उल्टी एक स्लाइड वाइड तक की कर लेंगे पूरी स्लाइड आप सीधी देखो मैंने एक सीधी कूल्टी स्लाइड पाइड दागे की चड़ा लें अब हमने थर्ड तक का यूज करना है पिर लिए हमने देखो एक पंदा उतार लिया अब जे तीन फंदों का डिजाइन है यहां से नहीं बुनना जो सेंटर वाइड तीसरा फंदा ना एक और दो तीसरे के फंदे के सेंटर में जे है जहां से हमने जेवर धागा लगाने है एक फंदा ऐसे लगा लिया अब हमने तीन फंदे वाइड धागे से बुल लेने यह वाला फंदा ऐसे करके इसके उपर से ऐसे उतार देखो अब जिस एक धागा फ्रोजी ते कलर का फिर हमने यह यहां से ऐसे फंदा उतारा निकाला तीन फंदे वाइड बुन ले इसके उपर से ऐसे एक फ्रोजी यह यह तीन फंदेना इसके जच सेंटर वाला फंदाना इसके यहां से यहां से उतार यहां से लेना यहां से लेना इसके तीन फंदों का डिजाइन आजए इस इस तीन फंदों का चौत्ता फंदा ने दूसरा कला डालना फिर तीन फंदे फिर एक फंदा फ्रोजी और तीन फिर वाइट फिर हमने यह वाला आप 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 तीन वाइट फिर फंदा इसके उपर से इसे उतार देना और एक फंदा फ्रोजी फिर एक फंदा यहां से तीन वाइट इसके उपर से ऐसे आप स्लाई पूरी कम्प्लीट कर लें पूरी कम्प्लीट हो गई एंड में आपके थीन फंदे ने दो आएगे तो दो ही बुन लेना आप उल्टी स्लाई में पेले फंदा उतार लिया फिर एक और दो और वाइट सेंट्र वाला बुनना एक वाइट आप एक दो और तीन जो तीन फंदे आना ऐसे आजाएगा तीन तीन फंदे हमारे फ्रोजी आजाएंगे सेंट्र वाला फंदा वाइट ही आएगा एक वाइट फिर तीन फंदे वाइट दो स्लाईयां की यह उन्थी है एक दो और तीन सेंट्र वाला वाइट एक दो और तीन फिर वाइट एक फिर एक दो और तीन फिर वाइट जेदागा अपना साथ साथ ही ले आना हमने क्योंकि जेदागा अगले डिजाइन में फिर डालेंगे न इस एक एक ही स्लाइस की डलती है सिरफ एक दो और तीन फिर वाइट एक दो और तीन फिर एक वाइट आप जो मैं ठोजिडार पंदर डाले ना उसके इधर आवादी वा अपना इवाईट वायक टाल ऑसे हैंजै को आप इस टीन फिर पोजी हो गए ने हैंब जेंट्र वाइट एक गया अब जार तीन फिर वाइट पशो जी आजाएаров एक इधर से लेलना एक इधर से लेलना एक दो और तीन एक वाइट फिर एक दो और तीन फिर एक वाइट एक दो और तीन फिर एक वाइट एक और दो और तीन फिर एक वाइट एक और दो अब दो स्लायों की उन्ती है अब हमने सिंपल फ्रोजी धागे से जितना आपने डालना मैंने इसको इतना सा डाला देखो इतने अतना डाल के मैंने जे मैंने उल्टी तरफ से दिखाती हूं एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ सास लाया मैंने डाल के मैंने इजे डिजैन डाला मैंने अब हम इसे भी ऐसे डाल के फिर आगे फिर डालेंगे दो स्लेया के उन्ती है सिर्फ अब सिम्पल प्रोजिधा गई लगाएंगे आसे पूरी सीदी से स्लाइड डालके उल्टी तरफ से उल्टी तरफ से सीदी पूरी सीदी जाएगी फिर उल्टी अब हम इसकी ऐसी कटाई डालेंगे रिगोंट कटाई डाल लेंगे ऐसे आएगी पीछे वाला हिस्सा है जो मैंने प्लेन बुना और इसके ऐसे मैंने कटिंग डाल लिए तो कि वाजू की वी ऐसी आएगी और दोनों सेड़ों के में ऐसी आए यह आपको मैं बनाना सीखाती हूं कैसे पिर ले फंदा पर मैंने इसमें चार फंदे इसमें डाल लिए कि पीछे करके एक फंदा आगे से मैंने ऐसे चार फंदे ना इसके हमने कटिंग डालनी है यह दो का एक फिर दो का एक जो फंदा पीछे है उसको आगे पहले बुन लेना यह देखो पूरी स्लाई सीधी दोनों तरफ से हमने एक जैसी कटिंग करने हैं पीछे इससे की बाजू की भी सब पासे एक जैसी ही करने हैं दो दो फंदे हम दोनों तरफ से कटाएंगे और एक सीधी और उल्टी स्वाई हमने सिंपल डालनी इसमें आट शाल के बच्चे के लिए हैं आट शाल के बच्चे के लिए हैं आटर की लुबाई अपने बच्चे की साब से आप रख सकते हूं आटर के लिए भी वागा आट बच्चे की सीधा हैं पर फंदवाड़ाएं आटर की लुबाण टो आटर रख से का लिए हैं आटर के लिए हैं आटर के लिए हैं की विए हम दो आटर की लिए हैं अधर हमने चार फंदे पहले किये थे ना, पीछे करके आगे एक फंदा बुना था, अब हमने एक फंदा उतारना से, एक फंदा ऐसे उतार लिया, पूरी उल्टी, इसमें कुछ नहीं करना, पूरी उल्टी, इसमें कुछ नहीं करना, पूरी उल्टी, अब एक सिंपल स्लाई हमने सीधी उल्टी डालनी है, एक सीधी और एक उल्टी, उसके बाद हमने फिर दो दो फंदे की कटिंग करेंगे, एक सिंपल सीधी से डालो, एक उल्टी, एक स्लाई में हमने कटिंग करनी, एक स्लाई हमने सीधी उल्टी, एक सीधी उल्टी डालो, फिर आगे आपको एक पर फिर बताती हूं, देखो सीधी उल्टी मैंने स्लाई एक बुना ली है अब फिर क्या करना एक फंदा उतारा ये हमने चार फंदे स्लाई में ले लेने एक दो तीन और चार चार हम पीछे कर देने और एक फंदा हमने ऐसे बुन लेना मुझे चार फंदे ये है ना जे दो का एक फिर दो का एक फिर दो का एक पूरी स्लाई से सीधी सीधी डाल के दूसरी तरफ से भी एक स्लाई में हमने कटिंग करने एक सीधी और पूर्टी हमने सिंपल बुननी बस इसका ही ध्यान रखने आपने और यह लगा है आप गणा आप आप लगा आप अबत आप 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 फिर दो का एक, फिर दो का एक, परजे फंदा हमने, ऐसे आजाएगा, एक सीधी उल्टी सिंपल डालनी है, एक सीधी स्लाई में ये करना हमें, उल्टी स्लाई, सिंपल उल्टी, ऐसा आप कर लो, फिर आगे आपको गला बनाना मैं सिखाऊंगी, ये देखो मैंने पूरा बना लिया, उसकी पूरी कटिंग मैंने, आगे, पीछे, बाजू, सब की कटिंग जैसी डाली है, ये मैंने, बीचे से मैंने 80 फंदे डालके, उपर 82 फंदे कीए मैंने, बीचे 80 ऊपर 82 कीए, और बाजू के मैंने, बीचे से 44 उपर से मैंने 70 कीए, ये साथ साल के बच्चे के लिए है, और ये देखो, ये मैंने एक जैसी कटिंग डाली है, और आगे वाले हिस्सञे के मैंने चौनती फंदे रखे है और पीछे भी चौनती फंदे में रखे हैं। एक साथ डाल लिए हैं। ने पां फिर पीछे वाला हिस्सा धिर बाजू पिर आगे वाला हिस्सा ऐसे डालके मैंने दो सलाइयां चड़ाके रखी हुई है यह देखो बड़े बच्चे के इस साथ साल के बच्चे के चोटे बच्चे का बनाना हो तिनीचे वारे फंदे आप 30 डाल लो दो साल के बच्चे के लिए उससे बड़ा है तो 35 डाल लो है मैं सत्तर फंदे 25 जोड सत्तर फंदे चोटे बच्चे के लिए साथ जोड साथ फंदे और थर्टी जोड इतने डालके आप यह डिजैन डालो डिजैन यह वाला मैंने बनाया देखो चलो आपको गला बनाना सीखा दें फिर यह चार से लहां से हम बनायेंगे एक सीधा एक उल्टा फंदा मैंने डाला है जो नीचे बाड़ा डाला ना वह वाला उपर बाड़ो रहा है एक उल्टा एक और सीधा चार हिससे आपने स्लाइंगों में डालने चार स्लाइंगों में और एक साइड तो शुरू कर लेना एक सीधा एक उल्टा आप चोटा बनाना चाहो चोटा बना सकते हो ज्यादा बड़ा बनाना हो हाईनक ज्यादा कालर जैसे बनाना हो मगी पूरा गले तक बनाना हो तो गले तक भी बना सकते हो अपनी अपनी इच्छा के उन्सार है कि बहुत सरल है चारों चारों हिस्सों को अपने चार स्लाइया में डाल लेना और एक साइड तो शुरू करके आप पूरा गुलाई में पुंते जाना आपको मैं बना कर पूरा दिखाती है और आपको स्लाई कन्मिद बताऊंगी और ग़ना पूरा बनाकर आपको मैं फिर दिखाती हूं पूरा बन गया मैं इतना चोड़ा इतना लंबा बनाया है आप छोटा ही बना सकते हो बड़ा पूरा बनके त्यार हो गया आप इसको बंद गया देखते हैं यहां से मैंने शुरू किया था वहां ही पहुंच गई हूँ आपने जहां से शुरू करना वहां सही बंद करना है दो का एक वापस फिर दो का एक वापस जैसे हम नॉर्मल बंद करते हैं वैसे ही बंद बंद जा टाइट नहीं करना नहीं तो फिर बच्च गएना गले से डालना मुश्क्ल हो जाएगा और धिल्ले आथ से ही बंद करना जुम्बाई चुड़ाई अपने बच्चे के साथ से आपना आपके रख सकते हूं ऐस्तना पूरा बंद कर लेने फंदे पूरे राउंड चिप जाके, ऐसे आ जाएंगे, आपको पूरा बंद करके फिर मैं आपको दिखाती ही, देखो बंद होके कुछी इस तरह नदर आएगा आपको, आप ऐसे फोल्ड करो, आपको, और इसकी स्टीचिंग ऐसे देखो मैंने की है, आपको मैं करना सिखाती है, यह दोनों जो आपने कटिंग की ना, इसका मैंने वैसे मेरी वीडियो भी बनी हुई है, आप वहाँ भी देख सकते हो, यह दोनों एक अम्मों समने आने चाहिए दोनों, अहां से, सिद्धी तरफ से मैंने की है, सिद्धी तरफ से करके, बिल्कुर एक सामने आने चाहिए, यह देखो, बिल्कुर दूसरे के सामने आने, लुड़ा खीच देंगे, जैसा फंदा जो हमने छोड़ा था ना फंदा, उसे उठा के, और दूसरे को भी इसके दर से, इदर से, यह दे तरह को अपी, यह मने पूरा एसे बनाया एको, यह यह दिए की मने, यह दो प्राइस इपनायार एको, यह दो कि इद़े दिने, बिल्कुल एक दूसरे के सामने से रहला है भाला चल के मैंसे हुआ है। अर्षा उह कर दूस्थ पाल्तकी पली के सामने से conception बिल्का अर्पेर के सामने आसी पूरी आपको स्लाई करके स्लाई की है बाजू की स्लाई भी कर ली कुछ इस तरह नजर आएगा आपको यह पीछे वाला हिस्सा है और यह आगे वाला आपको बन के त्यार हो जाएगा आपको बन के त्यार हो जाएगा ilippa